इस दुनिया में कई तरह की लगजिरिस सूपर कार्स हैं लेकिन साथ ही कुछ ऐसी बिचितर और अजीब कारे भी हैं जिनें देखकर आप बोलेंगे अरे ये कैसी कार है और आज की वीडियो में हम उनी के बारे में बात करेंगे इस कार को पहली बार देखने के बाद आपको लगेगा कि ये कोई बड़ी टेलिफोन है लेकिन असल में ये कोई टेलिफोन नहीं बलकि फोन जैसी दिखने वाली एक कार है जिसका सबसे मज़ेदार फीचर ये है कि इसमें होर्न की जगह टेलिफोन की रिंग टोन बसती है जो कार हर उस बड़े और अमीर आदमी को हमेशा जमीन पर रखेगी जो दोलत के आसमान में उड़ते रहते हैं ये कार इतनी फ्लैट है कि इसमें बैठने वाले इंसान खुद को जमीन पर ही महसूस करते हैं 19 इंस की उचाई की वज़े से इस कार का नाम Guinness Book of World Records में भी दर्ज किया गया है 1870 CC की इस कार में जेट इंजन भी है जिसके कारण ये कार इतनी फ्लैट होने के बावजूद 150 किलोमीटर पर आर की रफ्तार से चल सकती है नमबर 3 Rain Speed Scuba कार दोस्तो ये एक ऐसी कार है जिसे हम अक्सर James Bond की फिल्मों में देखा करते हैं जी हाँ ये कार दुनिया की पहली ऐसी कार है जो जमीन के साथ साथ पानी में चलने में सक्षम है James Bond की फिल्मों से ही इंस्पाइड होकर ये कार बनाई गई है ये एक Electric कार है जिसे आप चार्ज कर सकते हैं ये कार जमीन पर करीब 120 किलोमीटर पर आर की स्पीड से चलती है वहीं पानी में करीब 6 किलोमीटर पर आर की स्पीड से चलती है इसे बनाया है अमेरिका के कस्टम गुरू जे ओहर बर्ग ने 100 फीट लंबी इस कैडलिक लूमीस सीन में 26 टार्ज है फ्रंट एंड बैक में एक ड्राइवर केविन है इतना ही नहीं बलकि एक किंग साइजड बैड, स्विमिंग पूल, जैक्यूजी और हैली पैड की भी सुविदा है सच में ये बहुत अमेजिंग कार है इसे पहली बात देखने में हर कोई धोका खा जाता है उन्हें ये कार नहीं, बलकि एक प्लेन लगती है लगिन जब इसे करीब से जाकर देखते हैं, तब इसकी असलियत सामने आती है इसकी लंबाई 42 फीट और उचाई 11.5 फीट है इसके अंदर एक बड़ी स्क्रीन है और साउंड सिस्टम के साथ काफी खुबसूरत लाइट लगाई गई है ताकि आप इसमें सफर करते समय दोस्तों के साथ पार्टी कर सको सबसी, अपसाइड डाउन कार क्या आपको अभी ऐसा लग रहा है कि ये कार पलट गई है फिर भी चल रही है अगर ऐसा आपको लग रहा है तो आपको बता दें कि इस कार का नाम ही अपसाइड डाउन है इस कार को पहली बार देखने पर लोगों का दिमाग चकरा जाता है क्योंकि इसे देखकर लगता है कि ये कार उल्टी चल रही है और इसका कारन है इस कार की अजीबों गरीब डिजाइन जिसे देखकर लोगों की आँखे 40 की 40 रह जाती है क्या आप कोई खिलोने जैसे दिखने वाली कार में बैट सकते हैं इसने में ये कार बच्चो वाली कार लग रही है लेकिन आपको जानकर हेरानी होगी कि इसमें आप आराम से बैट सकते हैं इस कार को दुनिया की सबसे छोटी कार माना जाता है पिल P50 की लंबाई सिर्फ 54 इंच है चोड़ाई सिर्फ 41 इंच है और उचाई सिर्फ 47 इंच है इ इसकी कीमत इसकी साइज की तरह नहीं है इसको लेने के लिए आपको करीब 14 लैक रूपीज देने होंगे इस कार को देखकर ही आप समझ जाएंगे कि ये कार बैटमेन की उसी कार से इंस्पार है साओधी अरब की टीम गलब दवारा बनाएगी ये कार अपने अजीब डिजाइन की वज़े से लोगों में पसंद की जाने वाली कारों में सामिल है कारवन फाइबर से बनी इस कार का वजन करीब धाई टन है जिनको रफ्तार से लगा हुए उन्हें ये कार किसी सपने से कम नहीं लगेगा क्योंकि इसकी स्पीड करीब 350 किलोमीटर पर आर तक पहुंच जाती है पर इतनी खर्चिली होते हुए भी अगर इससे छोटी सी भी दुरगटना हो गई तो ये कार कारवन फाइबर होने की वज़े से टुकरे टुकरे हो सकती है इस कार को रिनोल्ट कमपनी ने फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए बनाया है जो आम लोगों के लिए बिलकुल नहीं है क्योंकि इसकी कीमत ही इतनी जादा है इसे चलाने के लिए किसी ड्राइवर की जरूरत नहीं है ये अपने आप ही चलती है और यहां तक कि इसमें ड्राइवर के लिए कोई जगह तक नहीं दी गई है ये पेट्रोल की जगह बिसली से चलती है और हर अमीर आदमी का सपना बन चुकी है इस कार के मार्केट में आने के बाद लोगों को टायर्स की जरूरत नहीं बढ़ेगी क्योंकि ये हवा में तैरने वाली कार है जिसका सिर्फ एक पिटन दबाने से ये उड़ने लगेगी जो कार की दुनिया को बदल के रख देगी इसमें दो लोग आराम से बैठ सकते हैं और हो सकता है कि ये हमें आने वले समय में सडकों पर उर्ती हुई नजर आए तो अब आपकी बारी है नीचे कमेंट करके बताने की कि आपको इस वीडियो का कौन सा पार्ट सबसे अच्छा लगा इस चैनल पर ऐसी वीडियो अभी और आएंगी इसलिए सब्सक्राइब नह आने वाली अमेजिंग वीडियो मिस ना हो जाए मैं मिलता हूँ आप से एक नई अमेजिंग वीडियो में तब तक के लिए स्टे फुलिश स्टे हमरी स्टे ट्यून